Hello friends, welcome to my channel Shraddha's health affair. Friends, आज मैं आपके लिए बिल्कुल एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ आलू और गोभी की। तो आलू गोभी की सब्ज़ी तो आपने कई बार खाई होगी, क्या आपने कभी आलू और गोभी का पिज़्ज़ा खाया है? नहीं तो फिर ये वीडियो आपके लिए है। आ, ट्राई करें ये आलू और गोभी का पिज़्ज़ा। तो आज हम तैयार कर रहे हैं दो तरह के पिज़्ज़ा, जिसमें हम ना आटा यूज़ करेंगे, ना मैदा, ना ही सूजी। तो देखते हैं कैसे बनेगा ये हमारा आलू गोभी का पिज़्ज़ा। तो इसके लिए देखिए, सबसे पहले हम फर्स्ट पिज़्ज़ा तैयार कर रहे हैं, जो हम बनाएंगे आलू का पिज़्ज़ा यानी Potato Pizza. तो इसका बेस हम पटैटो का यानी आलू का तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने हाफ़ के जी यानी आधा किलो आलू लिए हैं, जिन्हें मैंने छील लिया और पानी में रख दिया थोड़ी देर के लिए। और अब मैं उसे कद्दूकस कर रही हूँ यानी ग्रेट कर रही हूँ। और इसके बाद देखिए, मैंने इसे दो तीन बार वॉश कर लिया है। और वॉश करने के बाद अब मैं इसका स्क्वीज़ करके सारा पानी निकाल दूँगी। तो सारा आलू आप इसी तरह से पानी निकाल के एक अलग बर्तन में रख लें। तो आलू में से सारा स्टार्च निकल चुका है। अब हम इसमें डाल रहे हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग हाफ टी स्पून नमक। साथ में डाल रहे हैं इसको बाइंडिंग देने के लिए टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। आप इसकी जगह पर चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। तो कॉर्नफ्लावर को अब हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। कॉर्नफ्लावर यहाँ पे हमें बाइंडिंग का काम करेगा जब हम इसका पिज़्ज़ा का बेस बनाएंगे। तो देखिए ये तैयार है। यहाँ पे मैंने नॉन स्टिक पैन लिया हुआ है, जिसमें मैंने सिर्फ आधा चम्मच यानी हाफ टी स्पून ऑयल स्प्रेड कर दिया है। और अब हमने जो ये मिक्सचर तैयार किया था, इसमें देखिए हमारे दो पिज़्ज़ा बन जाएंगे। तो मैंने हाफ मिक्सचर इस तरह से पैन पे डाल दिया है और इसे हम आधे इंच की थिकनेस में फैला देंगे। तो इसे आप स्पून की स्प्रेड हेल्प से बहुत अच्छे से फैल जाएगा ये। और इसी तरह से आप उसे शेप दे दें, जो पिज़्ज़ा का बेस का शेप होता है, राउंड शेप। और इसे अब हम कुक करेंगे दस मिनट के लिए, कवर कर देंगे और इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें आ, कुक करना है। और दस मिनट में ही आप देखेंगे बिल्कुल क्रिस्प हो जाएगा नीचे से। और देखिए ये ऊपर का आप देखेंगे, ऊपर जितना भी आ, आ, जो आपको गीला गीला दिख रहा था, ये सारा ड्राई हो चुका है। इसका मतलब ये अच्छे से सिक चुका है। तो अब हम इसे फ्लिप करेंगे। तो देखिए मैंने दो स्पून की हेल्प से इस तरह से इसे फ्लिप कर दिया। और अब हम इसे दूसरे साइड भी करीब पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो वापस इसे कवर कर देते हैं। और ये देखिए बेस हमारा तैयार है, बिल्कुल क्रिस्प और एकदम गोल्डन हो गया है। और मैं कोशिश करूँगी आपको इसका बैक साइड भी दिखाने की। तो देखिए अब हम इस पर टॉपिंग लगाएंगे।
देखिए, मैं आपको इसका बैक साइड दिखा देती हूँ। हमारा बैक साइड भी बिल्कुल गोल्डन हो चुका है, ये देखिए। तो अब हम इस पर लगा रहे हैं टॉपिंग। तो यहाँ पे मैंने दो, टू टीस्पून टॉपिंग लगाई है, पिज़्ज़ा टॉपिंग। और अब हम इस पर जो वेजिटेबल्स डालेंगे, वो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। यहाँ मैंने कैप्सिकम, अनियन और टमाटोज़ का यूज़ किया है। ये बेसिक वेजिटेबल्स हैं जो पिज़्ज़ा में लगाई जाती हैं। टमाटो को मैंने डीसीड कर लिया है, यानी इसके बीज निकाल दिए हैं। और अब हम इस पर डालेंगे ढेर सारी चीज़। तो यहाँ पे आप अपने मनपसंद वेजिटेबल्स, मशरूम, कॉर्न्स जो चाहे वो इसमें यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए चीज़ यहाँ पे मैंने यूज़ की है मोज़रेला चीज़। आपके पास अगर क्यूब वाला चीज़ है आप वो डालिए, आपके पास स्लाइस वाला चीज़ है तो आप वो डालिए, जो घर में अवेलेबल है आप वो वाला चीज़ यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं सब्सटीट्यूट दे देती हूँ, अगर आपके पास चीज़ नहीं है तो आप यहाँ पे पनीर को कद्दूकस करके डाल दीजिए। तो ये देखिए इसे मैंने कवर करके फिर से पाँच मिनट के लिए पका लिया है और आप देखिए इतना क्रिस्प तैयार हो गया है बिल्कुल सर्व करने के लिए। तो है ना बिल्कुल इजी और बिल्कुल टेस्टी पिज़्ज़ा तैयार। तो इसे कट कट करते हैं स्लाइसेस में और सर्व करते हैं गर्मा गर्म। तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल यम्मी पिज़्ज़ा बहुत जल्दी ही तैयार हो जाता है और बच्चों को बहुत बहुत पसंद आता है क्योंकि इसमें सारी चीज़ें ऐसी हैं जो बच्चों को पसंद होती हैं। तो अब हम दूसरे पिज़्ज़ा की तैयारी करते हैं। आलू का पिज़्ज़ा बना लिया, अब बनाएँगे हम गोभी का पिज़्ज़ा। तो गोभी के बनाने, गोभी का जो हम बेस बनाएँगे वो देखिए यहाँ पे मैंने आधा किलो गोभी लिया है जिसे मैंने धोकर ग्रेट कर लिया है। और उसके बाद इसमें डाला है हाफ़ टी स्पून नमक और टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। और गोभी में जैसा कि मॉइस्चर होता है तो इसे मैं हाथों से अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि जो उसका मॉइस्चर है उससे वो कॉर्नफ्लावर अच्छे से चिपक जाए। और आप देखिए ये अच्छे से बाइंड होने लगा। तो वापस से हमने अपना पैन गरम कर लिया है, इसमें मैंने डाला हाफ़ टी स्पून ऑयल। और अब जो हमने ग्रेट की हुई गोभी का मिक्सचर तैयार किया है इसे हम इसमें स्प्रेड करेंगे। तो इसे भी हम हाफ़ इंच की थिकनेस में स्प्रेड करेंगे और इस तरह से एक स्पून की हेल्प से इसे शेप दे देंगे। और आप इसी तरह से दबा दबा के करेंगे तो बहुत इजीली ये अच्छे से स्प्रेड भी हो जाएगा और शेप भी बहुत अच्छा आ जाएगा। अब क्योंकि ये हम गोभी का पिज़्ज़ा बना रहे हैं, गोभी का पिज़्ज़ा थोड़ा सा सॉफ्ट रहेगा हमारा, तो इसमें हमने डाला है हाफ़ टी स्पून ऑयल किनारों को थोड़ा सा गोल्डन कलर देने के लिए और इसे ढक के मैंने पकाया है पाँच मिनट। बहुत जल्दी तैयार हो जाता है, गोभी बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। तो देखिए फाइव मिनट्स हो चुके हैं और आप देखिए इसके किनारे आपको दिख रहे होंगे, एजेस बिल्कुल गोल्डन होने शुरू हो गए हैं। तो वापस से इसे देखिए मैंने फ्लिप कर दिया और वाप इसे हम दूसरे साइड भी पाँच मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर पका लेंगे। तो ये देखिए बेस हमारा तैयार है और अब हम इस पर लगाएँगे इस टॉपिंग। तो टॉपिंग भी जैसा कि हमने पहले किया, आप अपनी पसंद से भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दूसरी टॉपिंग्स यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने पहले लगाई है दो चम्मच पिज़्ज़ा सॉस, साथ में हम लगाएँगे अनियन, कैप्सिकम यानी ग्रीन हरी वाली शिमला मिर्च। यहाँ पे मेरे पास थोड़े से एलेपिनोज़ हैं जिन्हें मैंने कट कर लिया है और इस तरह से एलेपिनोज़ यूज़ कर रही हूँ। और थोड़े से मेरे पास ग्रीन ऑलिव्स भी हैं तो मैं यहाँ पर ऑलिव्स भी यूज़ कर रही हूँ। आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर दें, आप इसकी जगह पे पनीर स्लाइसेस लगा सकते हैं। आप नॉनवेज खाते हैं तो आप नॉनवेज यूज़ कर सकते हैं। तो और लास्ट में मैं लगा रही हूँ ढेर सारा चीज़। और देखिए इस वाले पिज़्ज़ा पर मैं दिखाने के लिए अगर आपके पास स्लाइस वाला पिज़्ज़ा सॉरी अगर आपके पास स्लाइस वाला चीज़ है तो आप वो वाला चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ दोनों ही यूज़ कर लिए हैं और इस तरह से अब हम इसे सॉरी यहाँ पे मैं सीजनिंग डालना भूल गई हूँ। तो देखिए मैंने अब इसमें सीजनिंग ऐड कर दी है। आ, तो इसमें मैंने मिक्स हर्ब्स डाले हैं और साथ में डाले हैं चिली फ्लेक्स। ये आप ऊपर से भी डाल सकते हैं सर्व करने के समय पर। और इस तरह से डालेंगे तो आप देखिए पिज़्ज़ा के जब चीज़ यहाँ पे मेल्ट होगी तो उसके साथ ये भी अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा। तो इसे कुक कर दिया है मैंने कवर करके फाइव मिनट्स फिर से। और देखिए आप चीज़ बिल्कुल मेल्ट हो चुकी है। और अब हम इसे सर्व करेंगे। आप देखिए इसका बेस पटैटो के मुकाबले थोड़ा सा सॉफ्ट ज़रूर है, पर खाने में ये आलू वाले से ज़्यादा बेहतर है। तो आप ट्राई करिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको कौन सा वाला ज़्यादा अच्छा लगा, Potato बेस या फिर गोभी वाला बेस यानी कॉलीफ्लावर बेस। तो देखिए तैयार है हमारे पिज़्ज़ा बहुत ही जल्दी और झटपट से। और मैंने कोशिश करी है कि जो घर में हमारे पास इंग्रेडिएंट्स होते हैं मैं उसी से तैयार करूँ। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और यहाँ फेसबुक पे भी मेरा एक पेज है उसे भी फॉलो करें। I am sure आप एक बार बनाएंगे तो आपको ये पसंद ज़रूर आएगी और आप बच्चे जब भी पिज़्ज़ा मांगें तो आराम से ये बना के दे सकते हैं। तो लंच बॉक्स की रेसिपी भी आपके लिए तैयार हो गई। तो फ्रेंड्स पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे, बाय।